हेलो फ्रेंड्स आज हम आपके लिए अम्रेला का ट्लोंग घाम लेकर आए हैं इसे बनाने के लिए हमने 3 मीटर फैब्रिक ली है और सबसे पहले हम टॉपीज की कटिंग करेंगे तो यहां पर हमें टॉपीज के लिए फैब्री को एक वार फोल करना है तो मैंने फैब्री को कट कर लें तो यहां पर मैं टॉपीज के लिए फैब्री को कट कर लिया और हमारी फोल लेर में है और यह खुली साइड है फैब्री की यह बंद साइड है तो उसे पहले मैं लेंद ले रही हूं टॉपीज मैं 16 इंच का तयार करूँगी तो पहले आप फिक्स मार्क करें 16 पर और एक इंच फैब्रिक के मैं स्लाई के लिए एड़ कर रही हूं और यह मार्क जो किये हैं अब हम यह लाइन ड्रो कर रहे हैं बंज साइड की तरफ इंची टेप को रखोंगी सोल्डर में साथ इंच ले रही हूं जो भी हो आप हाफ लें क्योंकि फैब्रिक फोल्ड है इसके बाद आर्म होल्स की लेंथ ले रही हूं बड़ी ड्रेस में आर्म होल्स की लेंथ 7 इंच लेते हैं 7 इंच पर मार्कर के लाइन डिरो की है खुली साइड की तरफ और यहां पर हम चोड़ाई का फोर्थ भाग लेना है चोड़ाई है 40 तो फोर्थ हुआ 10 और 2 इंच घरैंच तो फेब्रिक में हैं मार्जन के लिए एड कर रही हूं कमर यहां पर हम कमर की ड्राफटिंग करेंगे कमर साइसा 34 इंच और फोर्थ हुआ और यहां पर जो मैं फैब्रिक एड़ करूंगी धाई इंच फैब्रिक एड़ कर रही हूं क्योंकि यहां पर मुझे चुन्नट भी एड़ करनी है अब हम यह लाइन ड्रो करेंगे जो हमने मार्क किये हैं अब मैं आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग करूंगी तो इंची टेप को यहां कौने पर रखेंगे डेड़े इंची तक हमें तिरशी लाइन ड्रो करनी है और गोलाई करनी है यह बैक आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग है और फ्रेंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग के लिए इसी लाइन से हाफ इंच की दूरी पर हम दूसरी लाइन ड्रो करेंगे और यह हमारे फ्रेंट आर्म होल्स की ड्राफ्टिंग होती है बंसाइड की तरफ इंची टेप को रखना है और कले की चोड़ाई मैं 3 इंच ले रही हूँ और कले की लेंथ मैं 4 इंच ले रही हूँ ऐसे हमें बॉक्स बनाना है और यहाँ पे हमें 1 इंच पर ऐसे गूलाई करनी है सुल्डर 1 इंच डाउन करूँगी drafting हो गई है अब हम cutting करेंगे पहले हम इसे bottom part से cut करेंगे फिर दोनों के लिए में साथ मैं ही cut करूँगी फिर shoulder की तरफ से हमें इसे cut करना है फिर back arm holes की cutting करनी है और फिर आप इसे side से cut करने इसके बार एक piece को हमें अलग करना है जो back piece रहेगा front piece को अच्छे से fold करें और यहाँ पर आप front arm holes की cutting करने तो यहाँ पर मैंने top piece की cutting complete कर ली है same ऐसे two piece आप lining के लिए भी cut कर ले top piece के अब मैं आपको skirt piece की cutting करना बता रही हूँ तो यहाँ पर हमें skirt piece के लिए fabric लिए है और इस fabric को हमें एक वार fold करना हे तो यहाँ पर मैंने fabric को एक वार fold किया है फिर हम इसे ऐसे पर फोल करेंगे तो यहाँ पर मैंने इसे तिर्शा fold किया है ऐसे यहाँ जो मैं mark कर रही हूँ यहАँ तक full layer में है और बागी की two layer में है यहाँ पर हम kamar की drafting करेंगे कमर साइज हमने 8.5 इंच लिया है तो यहां भी हम 8.5 इंच तक ऐसे लाइन ड्रो करेंगे और 1.5 इंच फैबरिक मारजन के लिए हमने एड की है तो यहां पर हमने 8.5 इंच पर मारजन के लिए देख एड की है अब बंसाइट की तरफ आप इंची टेप को रखें और देखे जो लाइन हमने ड्रो की है यह कितनी है यह 12 इंच है तो ऐसे ही हम कौने पर इंची टेप को रखते हells यह ताकि इसमें थोड़ी सी गोलाई आ जाए तो मैंने ऐसे ही 12 इंच पर मार्क करके यह लाइन ड्रो की है अब हमें यहां पर इंची टेप को रखना है और जो हमें सिकड़ पीस तयार करेंगे यह हम 38 इंच का तयार करेंगे तो हम लेंथ ले रहे हैं इसकी 40 इंच तो यहां पर हमें इंची टेप को रखना है और 40 इंच पर मार्क करना है इसके बाग कोने पर इंची टेप को रखेंगे और ये देखेंगे जो मारका हमने 40 इंच पर किया है वो कितना है साड़े 12 इंच तो उपर का हिस्सा है जो कट हो जाएगा और 40 इंच ये है तो हमारा ये हो गया तो ये हो गया 52.5 इंच तो यहाँ पर कौने पर इंची टेप को रखते हुए 52.5 इंच पर हम सरकल ड्रॉ करेंगे साड़े बामन इंच पर तो आप कौने पर इंची टेप को रखते हुए साड़े बामन इंच पर ऐसे मार्क करें और सरकल ड्रॉ कर लें तो यहां पर हमने स्काइट पीस की ड्राफ्टिंग कर ली है और जो यह फैब्रिक है यहां तक फूल लेयर में है पहले हम कटिंग कर लेते हैं बाद में जितनी फैब्रिक बाटम पार्ट से कम है फिर हम वह फैब्रिक एल्ट करेंगे तो पहले आप इसे कमर की तरफ से कट कर है तो यहां पर हमने कटिंग कर ली है अब जो हमारी टू लेयर में फैबरिक है उसे भी हमें फूल लेयर में करना है तो अब हमएंगे फैबरिक रखेंगे और कौने से हम इसके उपर इस फैब्री को रखेंगे हाफ इंच उपर रखेंगे हम इसे ऐसे फोल लेयर वाली फैब्री के हाफ इंच में इसे उपर रखना है और सेम ड्राफ्टिंग करेंगे टू लेयर वारी फैब्री को देखते हुए आपको मार्क करना है तो आप इस तरह से देखते सब्सक्έ束 ओ ignor कर ली है और यहां पर हैंने हमारी ow बॉललेर में है और मोपर कर लू Anchopal तो कि दिए आउनम हमें मार्क कर लिया है कर रहे हैं है कि इस तरह हमारे स्कट पीस की में सब्सक्राइब कर दो और फ Exact Heart आपको इसे सी लम्ट आ रहे हैं तो सब से पहले हम Talkees तयार करेंगे तो यहां पर हमने Talk Rules लेना है टौप必 को हम सीधी तर्फ से रखेंगे लाइनिंग लिए तो इस पीस को हम सीधी तर्फ से रखना है और दूसरी पीस को हम उती तर्फ से रखेंगे और पहले हम आर्म होल्स पे और गले पर सिलाई लगाएंगे तो यहाँ पर हमने आर्म होल्स की तरप और गले की तरप यह सिलाई लगा लिए है और आप इसमें छोटे छोटे कट लगा ले और ध्यान रखें सिलाई ना कटे तो यहाँ पर हम यह कट लगा रही है आर्म होल्स की तरफ और गले की तरफ हमने कट लगा लिए है और इस पीस को हमने ऐसे सीधा किया है और इसके बाद एक एक सलाई आप आर्म होल्स की तरफ और गले की तरफ लगा ले तो यहाँ पर हमें टॉपीज को सीधा करके आर्म होल्स की तरफ और गले की तरफ एक सिलाई और लगा लिए है तो और इसके बाद हम इसे ऐसे फोलड करेंगे सेंटर से और बंसाई की तरफ इंची टेप रखेंगे और शाड़े तीर इंच पर मार्क करेंगे और अब आप यह चुन्नट भलें ऐसे यह लाइन सैंटर में होनी चाहिए और इस तरह से तिर्षी आप सिलाई लगा लें सेम ऐसे आप दूसरी तरफ भी सिलाई लगा लें दौना तरफ हमने इस लाई लगा ली है इस पीज को हम ऐसे सीधा रखेंगे और सेम ऐसे ही आप दूसरे पीस को भी तयार कर लें बैक पीस को भी बस अंतर इतना रहीगा जो हमने यह चुन्नट साड़ी तीन इंच पर भरी हैं बैक सैड में हम चुन्नट चार इंच पर भरेंगे लेंद हम छे इंच रखेंगे तो हमने ये पीस तयार कर लिए है अब हमें सकर्ट पीस लेना है जो फैबरिक कम थी जो हमने बाद में कट की थी आप वो एड कर लें तो यहाँ पर हमने ये फैबरिक एड कर ली है और बॉटम पार्ट से हम इसे ऐसे एक इंच के करी फोल करेंगे पहला फोल हाफ इंच पर दूसरा फोल भी हाफ इंच पर करना है और सलाई लगाने है ऐसे आप पूरे बॉटम पार्ट को फोल कर ले तो यहाँ पर हमने बॉटम पार्ट को अब हमें टॉप पीस लेना है तो टॉप पीस के गले के सेंटर पे हमें सीधी लाइन ड्रो करके यह लेस एड़ कर ली है आप किसी भी डिजाइन में लेस एड़ कर सकती है इस पीस को हम सीधा रखेंगे अब हमें सिकर्ट पीस लेना है सिकर्ट पीस को हमें ऐसे उल्टी सब्सक्राइब दुट्प से रखना है और अब आप से लाई लगा लें है तो यहां पर हम दूसरे फिस को भी तयार कलें बॉटम पार्ट पर लास रखे और टॉप पीस पर भी लेस एड कलें अब इक पीस को सीदा रखेंगें तूसरे पिस को नुल्टी से रखना है आर्म होल्स पे और साइड में हमें ये सलाई लगाने ये सलाई हम बॉटम पार्ट तक लगाएंगे मिजरमेंट के कोडिंग आप टॉपीज में सलाई लगा ले जो ड्राफ्टिंग करती है टाइम मिजरमेंट था तो यहां पर हमने इस लाई लगा ली है और गाउन हमारा कम्प्लीट हो गया देख लीजे